पर निती के शादी के अंसल हो गए, आईसी जगह, संज्वाट परी अभी तक नहीं बता पाई है, राजीव को सारा सच नितीका, और हमने देखा इता ना के परी के सामने नितीका सब कुछ आ गया है, मतलब उसकी जो हरकते थी, किस तरीके चो उसने उसके बच्चे को मारा थ होगा कि कहीं तेरी तरह, हैंने पर अपनी आधाश रीक हो थे, बार्पती माता के दर्शन करके वह लोट रही है, रास्ते में से धकाम लरके, खाई में के राना, अधुसे ऐसी दर्कनाथ मौप भोगा कि उसके राश देखने वालों के भी हूँ कांटेक्ट, शिश्कीती, अपने वैष्णो देवी माता के दर्बार और वहां से फोन करती है, अचानक से उनको ऐसा कुछ लगता है कि कुछ तो होने वाला है परी के साथ और उनको घबराट होने लगती है, यहां पर वो राजी वार परी को फोन करके बोलती है, काम करते हैं, तुम्हें शादी करने तो नीती परी को बच्चा दे कर चली जाएगी, तो ऐसा हम कर सकते हैं, शादी करने की जरूरती नहीं है, तो यह सुनके ने राजीव और नीती बड़े खुश होते हैं, और वहां तो निकल चुके नहीं, घर वापस नहीं जाएंगे, हम माता के दर्बार में दर्शन करते और यहां पर राजीव और परी की शादी करा देंगे, भाई मैं तो बहुत खुश हूँ राजीव और परी को एक साथ देखने के लिए, यहां पर राजीव और परी तो बहुत खुश हैं, लेकिन ताई जी को सबज भी नहीं आ रहा, गुर्वेंदर इतनी अच्छी कैसे ह अब यहां पर नीती ना बुलाएगी राकेश को और हम देखेंगे कि राकेश की एंट्री हो गई है और जो नीती के हाथ में बंदुखती ना वो राकेश के हाथ में होगी और अब राकेश लेगा परी की जान अब यह तो माने वाले एपिसोड में देखेंगे कि राकेश रा जाएगी जान या परी की जाएगी जान